हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल होली फैक्ट्स में और आज हम आपको हमारे हिंदू सास्तुर में बताए गए दिव्य और शक्ति शाली नागों के बारे में बताने जा रहे हैं हमारे हिंदू सास्तुर में सभी युगों में नाग देवताओं के द्वारा मनुश्यों और देवताओं की कई बार मदद करने का भी वर्णन पाया जाता है आज भी हमारी संस्कृती नागों को देव रूप में पूजती है शेषनाग के पास ऐसी शक्ती थी जिससे वे जब चाहे मनुश्य रूप धारन कर सकते थे शेषनाग चीर सागर में विश्नु जी का आसन है ब्रह्मा जी के मानस पुत्रों में से मरीची ने एक कश्यप प्रजापती पुत्र उत्पन्न किया कश्यप ने प्रजापती दक्ष की सत्रा पुत्रियों से विवा किया रिशी कश्यप की सत्रा पत्नियों मसे दो पत्नियों के नाम थे कद्रू और विनिता कद्रू सर्पो की मा थी और विनिता गरून की एक बार कद्रू और विनिता जंगल में ब्रमण कर रहे थे वहाँ उन्हें एक सफेद रंग का घोड़ा दिखाए दिया विनिता ने उस घोड़े को देखकर कहा कि ये घोड़ा पूर्ण रूप से सफेद है लेकिन कद्रू ने कहा नहीं इसकी पूच काली है और बाकी का सरीर सफेद है कद्रू ने अपनी बात को सही सिद्ध करने के लिए अपने नाग पुत्रों को उस घोड़े की पूच में जाकर लिपटने को कहा जिससे वे पूछ काली दिखाई देने लगे लेकिन उनमें से कुछ नागों ने ऐसा करने से और असत्यका साथ देने से मना कर दिया तो कद्रू ने क्रोधित होकर उन्हें यग में बस्म हो जाने का श्राब दिया कद्रू से एक हजार सक्तिशाली नाग उत्पन हुए थे इसलिए उन्हें नाग माता भी कहा जाता था इन हजार नागों में सबसे सक्तिशाली सेसनाग थे कहा जाता है कि हमारी पिर्थवी सेसनाग के उपर ही टिकी हुई है कहा जाता है कि इन सर्पों का मूल इस्थान कस्मीर था अनंतनाग नामक इस्थान को इनका गड़ कहा जाता है कालिका पुरान में ये उलेकित है कि जब रलय के प्रकोप से पूरी स्रिष्टी नस्थ हो जाएगी तब भगवान विश्णू और लक्ष्मी सेसनाग के फनों की छाया के नीचे सरण लेंगे सेसनाग अपनी मां और उसके भाईयों के चली स्वभाओ के कारण बहुत दुखी हुए और अपने भौतिक जीवन को छोड़ कर भगवान ब्रह्मा की तपस्या में लीन हो गए भगवान ब्रह्मा ने उनसे प्रसन्यों के उन्हें ये वर्दान दिया कि आपके हातों हमेशा धार्मिक का रही होगा और साथ ही मैं सेसनाग को प्रित्वी को अपने फन पे धारन करने के लिए आदेश भी दिया शेसनाग का भौतिक जीवन छोड़ने के बाद जब वो तपस्या में लीन थे तब उनके जाती वालों ने वासुकी को सर्पो का राजा नियुक्त कर दिया वासुकी नाग सर्पो में सक्ति साली नागों में से एक थे वासुकी जिसको भागवान शिवने अपने गले में अभुसन के रूप में इवधारन किया वासुकी के पास एक अन्मोल मडी थी जिसे नाग मडी कहा जाता है वासुकी की पतनी का नाम शत्सीरसा था मंदराचल परवतने मतनी और नागराज वासुकी ने रसी की भूमी का निभाई थी जिसके कारण समुद्र मंथन संभा हो पाया था वासुकी को ग्याद था कि भविस में नाकुल समाप हो जाएगा इसलिए उसने अपनी बहन मंसा का विवा जरतकारू के साथ किया क्यूंकि इन दोनों का पुत्र ही नागवन्स की रक्षक कर सकता था आगे जाकर जब महाराज परिक्षित की मृत्यू तक्षत नाग के काटने से हुई थी तो परिक्षित के पुत्र ने एक यग का आयोजन किया जिसमें वे सर्पों की आहूती देने लगे और अगर ये यग संपन्य हो जाता तो पूरा नागवन्स ही समाप्थ हो जाता किन्तो जगत कारुग के पुत्र आस्थीक ने उन से प्रातना कर इस यग को रुक्षा की सायद आपको नहीं पता होगा कि मनसा को नागों की देवी का जाता है उत्रा खंड में मंसा देवी का मंदिर है वो मंसा देवी वासुकी की बहन ही थी तक्षक नाग हिंदू धर्म के प्रमुक नागों में से तक्षक नाग भी एक शक्ति साली और प्रमुक नाग थे कद्रू का ये पुत्र पताल में निवास करता है तक्षक नाग ने भगवान विश्नु के ध्यान में बैठे रागजा परिशित को डस लिया था जिससे उनकी वृत्ति हो गई थी तब परिशित के पुत्र जन्मे जय ने नागों को नश्च करने के लिए एक यग किया जिसमें नागों की आहुती देने लगे ये देखकर तक्षक नाग ने इंद्र की सर चला आता है तभी आस्तिक अपने नाग कुल की रक्षा के लिए वहां पर उपस्तित हो जाता है लेकिन वहां के द्वारपाल उसे अंदर नहीं आने देते हैं तो वो यग में शामिल होने के लिए कुछ मंत्रुचारण करने लगता है जन्मे जय उसकी मंत्रकला को सुनकर अत्यांद प्रसन्न होते हैं और उसे यग में सामिल होने के लिए अनुमुती दे देते हैं अनुमुती पाते ही अंदर आके वे सभी का अभिवादन करता है और यग और अगनी के लिए कुछ ऐसे मंत्रुचारण करता है जिससे जन्मे जय देखके अत्यादिक प्रभावि को मांग लेता है उधर तक्षक नाग यग में गिरने वाला ही होता है कि जनमे जय दुखी होकर उससे कहते हैं कि तुम इस यग की समापती छोड़कर कुछ और मांग लो लेकिन आस्तिक अपनी बात पर अटल लेता है और वो यग की समापती करने के लिए ही प्रातना करता है उपस्ति सभी रिशी मुनी ये कहते हैं कि आगर आपने इसे वर्दान देने का वचन दिया है तो आपको अपना वचन पूरा करना पड़ेगा सभी की सहमती को देखते हुए जनमे जय इस यग को समापत कर देते हैं करकोटक नाग करकोटक सिर्व करणों में से एक है आज आता है कि नारद मुरी के शराप के कारण करकोटक नाग अगनी से घिर गए थे तब उसकी रक्षा राजा नल ने की थी लेकिन करकोटक ने राजा नल को ही डस लिया विश्च के प्रभाव के कारण राजा नल का शरीर काला पढ़ गया था राजा नल को खर्कोटक ने एक शाप के कारण काटा था जिसके कारण राजा नल को वर्दान दे कर भृत्यू से मुक्त कर ब्रह्मा जी के कहने पर वो महाकाल वन में गए और शिवलिंग की स्थुदि क और शिव के अशिरवात के कारण ही जनमें जैग के द्वारा कराए गए यग से उनकी रक्षा हुई शिव जी उनकी तबस्या से प्रशन्युवे और उसे अशिरवात देते हुए कहा जो नाग धर्म का अचरण करेंगे उनका विनास असंभव है इसके पश्याद करकोठक उस शिवलिंग में ही समा गए तबसे ये शिवलिंग करकोटेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है कहा जाता है कि जो लोग चदूरदसी, पंचमी, प्रविवार के दिन इस शिवलिंग के आराधना करते हैं उन्हें नाग हानी नहीं पहुचा सकते तो फ्रेंट्स आपको हमारा वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट और जादा से जादा लोगों तक शेयर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में